हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, कल हम लोगों ने यानी लास्ट क्लास में कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ा था, जिसमें हम लोगों ने कॉम्प्लेक्स नंबर का वो टॉपिक पढ़ा जिसे हमने टेंथ क्लास में एक समय के लिए छोड़ दिया था। वो टॉपिक कौन सा था? क्वाड्रेटिक इक्वेशन का वो टॉपिक जिसमें डी की वैल्यू नेगेटिव आई थी, क्योंकि डी की वैल्यू अगर नेगेटिव आएगी तो रूट में जाके उसकी वैल्यू हम सॉल्व नहीं कर सकते, इसका मतलब वो एक रियल नंबर नहीं बन सकता। कुछ ऐसे ही पढ़ा था हम लोगों ने। और बच्चों अब उसी चीज को हम लोगों ने एक अच्छे तरीके से डिफाइन किया जिसके अंदर आयोटा फॉर्म किया गया था कि हमें पता था कि उसके अंदर किसी भी हाल में आयोटा फॉर्म होगा। तो हमने यही देखा कि जिन क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फैक्टर हम नहीं कर पा रहे हैं या फैक्टर कर पा रहे हैं लेकिन उसके बावजूद भी सॉल्यूशन नहीं निकल रहा है, तो it means उसके डिस्क्रिमिनेट मेथड में डी की वैल्यू जीरो से छोटी है। तो यही सारी चीजें हमने छोटी-छोटी चीजें पता की और उसको सॉल्व किया। लेकिन आज बच्चों थोड़ा सा अलग टॉपिक आपके सामने आ रहा है जिसका नाम है, जिसका नाम है भाई क्या, polar form, polar form, polar form of complex number. बच्चों एक बात बताना चाहूंगा polar form of complex number में क्या कि ये पोलर फॉर्म जो है आपके कोर्स से कट गया है इस साल के लिए, ये 2020-21 के सेशन से कट गया है, लेकिन इसके कुछ छोटे-मोटे पॉइंट्स हैं जैसे आर्ग्यूमेंट, मॉडुलस, वो नहीं कटे हैं, तो इसलिए हमें मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट तो करना ही पड़ेगा। और जब मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट हम कर लेंगे तो पोलर फॉर्म तो एक, एक से दो लाइन की बात और है, तो पोलर फॉर्म भी, तो इसलिए मैं लगे हाथ पूरा ही सिखा रहा हूं आपको ताकि आपके नॉलेज में रहे कि अगर आर्ग्यूमेंट पूछ ले तो आप सेपरेटली निकाल सकते हो और आपसे मॉडुलस पूछ ले तो भी आप सेपरेटली निकाल सकते हो, ठीक है। अच्छा, पोलर फॉर्म जानने के लिए, किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का पोलर फॉर्म जानने के लिए पहले एक बात ध्यान रखना है। पोलर फॉर्म आपको, यानी सबसे पहली बात, चार कॉम्प्लेक्स नंबर आपको चार तरीके से दिए जा सकते हैं। ध्यान देना कैसे, आपको कॉम्प्लेक्स नंबर ऐसे दिया जा सकता है ए प्लस बी आयोटा, आपको कॉम्प्लेक्स नंबर ऐसे दिया जा सकता है A, minus A minus A plus B iota, और कैसे दे सकते हैं आपको minus A minus B iota, और कैसे दे सकते हैं भाई, हम्म, और दे सकते हैं ए माइनस बी आयोटा। इस चार तरीके से, इन चार तरीके से आपको कॉम्प्लेक्स नंबर लिखा हुआ दिखाई दे सकता है। कैसे कैसे, A plus B iota, minus A plus B iota, minus A minus B iota और ए माइनस बी आयोटा। इन चार तरीके के सिवा और कोई तरीका ही नहीं बनता कॉम्प्लेक्स नंबर के स्टैंडर्ड फॉर्म का, ठीक है भाई। अच्छा, अब जरा ध्यान देना, अब ये मैंने जो फॉर्म बनाई है कहां से बनाई है ये बच्चों, ये चीजें आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ ली थी। कहां पढ़ी थी याद करो, क्वाड्रेंट पढ़ा था आप लोगों ने, आपके जो भी उस टाइम पे सर या मैम रही होंगी तो उन्होंने आपको क्वाड्रेंट पढ़ाया होगा। और क्वाड्रेंट के अंदर एक खास बात बताई, ये आपका एक्स एक्सिस, ये आपका वाई एक्सिस, ये एक्स डैश, ये वाई डैश। और क्या बताया था कि इधर के सारे एक्स एक्सिस पॉजिटिव होते हैं, इधर के सारे नेगेटिव होते हैं, इधर के सारे पॉजिटिव होते हैं, इधर के सारे नेगेटिव होते हैं। यही सीखा। तो हमने क्या देखा कि ये है फर्स्ट क्वाड्रेंट और इस इलाके में जो भी आएगा एक्स का पॉजिटिव वाई का पॉजिटिव, मतलब दोनों पॉजिटिव होंगे। It means ये ए भी पॉजिटिव बी भी पॉजिटिव, मतलब ये कौन से क्वाड्रेंट में है? फर्स्ट क्वाड्रेंट में। इसकी बात करते हैं, x negative y positive, x negative y positive कौन से क्वाड्रेंट में है? सेकंड क्वाड्रेंट में। और सेकंड क्वाड्रेंट क्या होता है भाई? सेकंड क्वाड्रेंट क्या होता है? नेगेटिव पॉजिटिव। फिर थर्ड की बात करते हैं, थर्ड में दोनों ही क्या होते हैं? नेगेटिव। ये हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था बच्चों, ठीक है। देखो थर्ड क्वाड्रेंट है ये, ठीक। उसके बाद ये फोर्थ क्वाड्रेंट आपका, फोर्थ क्वाड्रेंट आपका एक्स का पॉजिटिव वाई का नेगेटिव प्लस माइनस, एक्स का पॉजिटिव यानी फोर्थ क्वाड्रेंट, इस टाइप से कुछ, ठीक है बच्चों। तो कॉम्प्लेक्स नंबर को भी लिखने का एक रीजन है। अगर इन कॉम्प्लेक्स नंबर को हम इन चार फॉर्म्स में लिख रहे हैं तो इसका भी एक रीजन है कि आखिरकार ऐसे हमने जो लिखा इसे वो किस मकसद से लिखा। तो बच्चों अगर दोनों प्लस के हैं तो it means वो कहीं ना कहीं फर्स्ट क्वाड्रेंट में उनका एंगल लाई कर रहा होगा। क्या कर रहा होगा? उनका एंगल लाई कर रहा होगा। अगर ये ऐसे लिखा हुआ है तो जरूर इसका एंगल कहीं ना कहीं कहां लाई कर रहा होगा? सेकंड में। अगर ये ऐसा दिख रहा है तो जरूर इसका एंगल कहां लाई कर रहा होगा? थर्ड में। अगर ये ऐसा दिख रहा है तो जरूर इसका एंगल कहां लाई कर रहा होगा? फोर्थ में, ठीक है बच्चों। क्लास ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज का ध्यान से देख के चलना कि मैं कराना क्या चाह रहा हूं। अब, अब बात आती है कि इनके एंगल्स की, जिसे हम लोग आर्ग्यूमेंट कहते हैं, कि इनका एंगल्स कैसे निकालते हैं भाई हम लोग, ठीक। अब देखो जरा ध्यान से देखना, पहले इसको नोट करो फिर बताता हूं मैं, पहले इसको नोट करो।
एक नया स्टूडेंट बुला लिया।
तो बच्चों आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है। वीडियो पॉज करके बस शुरू हो जाया करो, ठीक है। हाँ जी, अब बात आती है आर्ग्यूमेंट की, तो ध्यान से देखना बच्चों। अगर आर्ग्यूमेंट की बात करूं मैं तो बच्चों देखो, आर्ग्यूमेंट में क्या होता है कि जो भी इनका एंगल होगा, इट मींस थीटा, जो भी इसका एंगल होगा, ठीक है, तो ध्यान रखना फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर, फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर वो वैसा का वैसा ही रहता है। मतलब जब आप इसको पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करोगे, किसमें कन्वर्ट करोगे? पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करोगे, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आने वाला एंगल वैसा का वैसा ही रहता है, एज इट इज रहता है, कोई चेंज नहीं होता। लेकिन जब सेकंड क्वाड्रेंट में आते हैं तो हमें पाई में से माइनस करना पड़ता है, किसके लिए? पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए। किसके लिए? पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए। लेकिन जब थर्ड क्वाड्रेंट में आते हैं तो हमें इसे क्या करना पड़ता है? एंगल में से पाई माइनस करना पड़ता है। किस चीज के लिए? पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए। और जब फोर्थ क्वाड्रेंट में आता है तो जो एंगल रहेगा उसी का नेगेटिव एंगल ले लेते हैं, किस चीज में चेंज करने के लिए? पोलर फॉर्म में चेंज करने के लिए। ठीक है, तो बस इस बात को नोटिस कर लो, इसके बाद ये नोट करो, फिर मैं आपको बताता हूं कि आखिरकार आर्ग्यूमेंट किस तरीके से निकालते हैं और मॉडुलस किस तरीके से निकालते हैं। फटाफट नोट करो, फिर एक आधा क्वेश्चन कराता हूं, जल्दी से नोट करो। बहुत छोटा सा चैप्टर है ये, लेकिन बच्चों चैप्टर अच्छा है। फिर ये खत्म होगा, फिर हम सिक्स चैप्टर शुरू करेंगे, बहुत छोटा सा चैप्टर वो भी है। तो 5.3 और 5.1 हमारी हो गई है खत्म, अब हमारा रह गया भाई 5.2। ठीक है, चलिए ये आपने नोट कर लिया होगा। अब मैं आपको 5.2 का क्वेश्चन नंबर पर सबसे पहले फर्स्ट करवा रहा हूं। ठीक है, हम्म, तो बच्चों देखेंगे जरा, शुरू करते हैं। 5.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जिसमें आपको क्या कहा गया है कि आर्ग्यूमेंट निकालो और मॉडुलस निकालो। दो चीजें निकालने के लिए बोली आपसे, आर्ग्यूमेंट और मॉडुलस। क्वेश्चन क्या है? Z is equal to minus one minus root three iota, यही है ना।
हाँ जी, तो कह रहा है इसका मॉडुलस निकालो और इसका आर्ग्यूमेंट निकालो। पहली बात तो माइनस है, माइनस है, तो इतना तो पता चल गया होगा कि क्वाड्रेंट कौन सा है, थर्ड क्वाड्रेंट। तो हम भाई यहाँ पे सबसे पहले मॉडुलस निकालना चाहते हैं तो पहले ये लिख लो, क्योंकि इसमें अभी पोलर फॉर्म के बारे में मैं कुछ भी नहीं बता रहा हूँ। मैं अभी आपको सिर्फ और सिर्फ मॉडुलस और सिर्फ और सिर्फ क्या निकालना सिखा रहा हूँ भाई, कि इसका मॉडुलस क्या है और आर्ग्यूमेंट क्या है। तो पहले ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, एक काम करो मैं पूरा का पूरा कंटेंट ही करा देता हूँ, पूरा पोलर फॉर्म ही करा देता हूँ। तो देखो ये z आपका कौन है, कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है। तो सबसे पहले यहां पे लिखेंगे let the polar form of complex number. हाँ जी, कॉम्प्लेक्स नंबर का पोलर फॉर्म लेट करेंगे तो हमेशा याद रखना किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का पोलर फॉर्म होता है cos theta plus iota sine theta, ठीक है। और बाहर क्या होता है इसके, आर। बाहर क्या होता है इसके, आर। आर का मतलब होता है मॉडुलस, आर का मतलब क्या होता है, मॉडुलस, ठीक है। और बाकी थीटा का मतलब क्या होता है, आर्ग्यूमेंट। ध्यान रखना बच्चों, आर का मतलब मॉडुलस, थीटा का मतलब आर्ग्यूमेंट। तो ये होता है किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का पोलर फॉर्म निकलने का तरीका, ठीक है। अच्छा, नाउ अब एक बात याद रखना, ये इक्वेशन फर्स्ट है, ये इक्वेशन आपकी सेकंड है। By comparing, by comparing first and second, अब फर्स्ट और सेकंड को बच्चों कंपेयर करो तो आप क्या देखोगे, आर कॉस थीटा, क्योंकि आर कॉस थीटा कौन है, बिना आयोटा वाला, तो बिना आयोटा वाला किसके बराबर होगा, बिना आयोटा के। फिर इसको अंदर मल्टीप्लाई करोगे, आर साइन थीटा किसके बराबर आएगा, माइनस के रूट थ्री के। सही बात है, क्यों, क्योंकि आयोटा इसके पास भी, आयोटा इसके पास भी है, तो वो तो अपने आप कैंसिल हो जाएगा, तो आर साइन थीटा बराबर ही है। अब लिखेंगे now the modulus, modulus of complex number, modulus of complex number. प्यारे बच्चों, modulus of complex number means r is equal to under root a square plus b square. Modulus ऐसे निकालते हैं, अगर याद हो तो। मैंने आपको इन मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में भी सिखाया था, बस उसमें ये नहीं बताया था कि आर लिखा जाता है मॉडुलस को, उसमें मैंने आपको ये बताया था। तो चाहे ये लिख दो चाहे ये लिख दो, बात एक ही होती है। अब ध्यान से देखना, ए, ए कितना है, माइनस का वन स्क्वायर, बी, बी कितना है, माइनस रूट थ्री का स्क्वायर, वन प्लस में रूट थ्री का थ्री बनेगा, फोर बाहर निकल के टू। अब कहोगे कि सर प्लस माइनस टू होता है, नहीं भाई प्लस माइनस टू होता है मुझे भी पता है, लेकिन आपको प्लस टू लेना है। क्यों? क्योंकि मॉडुलस है ये, और मोड से जब भी कोई चीज बाहर निकलती है तो किसकी होती है, प्लस की होती है। किसकी होती है, प्लस की होती है।
तो बच्चों मॉडुलस आपका क्या है, r is equal to two, r is equal to क्या आ गया, टू। अब हमें बात करनी है आर्ग्यूमेंट के लिए। अब हमें किसके लिए बात करनी है, आर्ग्यूमेंट के लिए। So now, so now argument के लिए अगर हमें बात करनी है तो हमें यहां आना पड़ेगा पहले, ठीक है। ये थर्ड मान लेना बच्चों, ये फोर्थ मान लेना बच्चों। Now put r in equation third and fourth. Third क्या है, r cos theta is equal to minus one, r sine theta is equal to minus root three. R कितना है, two cos theta minus one, two sine theta minus root three. Two नीचे ले जाओ, minus one by two, two नीचे ले जाओ, minus, minus root three by two, ठीक है। अच्छा बच्चों, अगर अब मैं आपको एक बात बताऊं, कभी भी आपको ऐसा लगे कि यार दोनों का साइन एक जैसा नहीं है या दोनों का साइन एक जैसा है, तो आप चाहो तो एक काम कर सकते हो, क्या कि इनकी टर्म को टेन में भी लेके जा सकते हो। देखो मैं आपको दोनों कंडीशन सिखा दूंगा, क्या कि आप चाहो तो यहां पे भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, यहीं पे भी सॉल्व कर सकते हो, और दूसरा तरीका कि आप टेन थीटा करके भी इसको सॉल्व कर सकते हो। मैं दोनों तरीके आपको सिखा के चलूंगा, ठीक है। तो मैं यहीं पे आपको दोनों तरीके सिखाऊंगा। तरीका नंबर पहला, फर्स्ट तरीका मतलब पहला कंसेप्ट, ठीक है जी। पहला कंसेप्ट सीखिए। क्या सीखेंगे बच्चों, आपको पता है, आपको पता है the angle of given complex number, complex number lies in, lies in कौन सा quadrant, minus minus, lies in third quadrant. क्या मेरी बात सही है बच्चों? सही बात है कि हम लोग के पास जो कॉम्प्लेक्स नंबर दिया है उसका क्वाड्रेंट कौन से में है, थर्ड में है। तो पहले तो इसको सॉल्व कीजिए। Cos theta minus one by two कितने पे होता है जल्दी बता दो, सिक्सटी पे होता है, पाई बाय थ्री, ठीक है, पाई बाय थ्री। तो ये कॉस थीटा माइनस अंदर ले जाएंगे, cos minus pi by three, ठीक है। अब कहोगे सर ये प्लस का हो जाता है, कोई बात नहीं, छोड़ दो अभी रहने दो, ठीक। हाँ जी, साइन थीटा माइनस ये भी सिक्सटी पे होता है, sine pi by three minus अंदर ले जाओ, माइनस का पाई बाय थ्री। तो इसका मतलब हमारे पास एंगल कितना है, माइनस का पाई बाय थ्री। हमारे पास एंगल कितना है, माइनस का पाई बाय थ्री। लेकिन प्यारे बच्चों हमने क्या सीखा है, हमने सीखा है कि हमें एंगल जो निकालना है वो थर्ड क्वाड्रेंट के लिए निकालना है। तो थर्ड क्वाड्रेंट के लिए आपको पता है, so the argument is, argument is आर्ग्यूमेंट थर्ड क्वाड्रेंट में कैसे निकलता है? थीटा माइनस पाई। क्या निकलता है? Theta minus pi. तो आप बच्चों यहाँ पे जो थीटा यूज करेंगे, आप बच्चों यहाँ पे जो थीटा यूज करेंगे वो क्या यूज करेंगे? पाई बाय थ्री यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? पाई बाय थ्री यूज करेंगे। अब कहोगे कि सर यहाँ तो नेगेटिव है, यहाँ तो नेगेटिव है, तो बच्चों आपको उससे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव इनके क्वाड्रेंट को रिप्रेजेंट करता है, इनके क्वाड्रेंट कि भाई कौन से क्वाड्रेंट में रह के ये पॉजिटिव है, कौन से क्वाड्रेंट में रह के ये नेगेटिव है। ये कहाँ सीखा था हमने? हमने ये थर्ड चैप्टर के जनरल सॉल्यूशन में सीखा था कि अगर बच्चों हम ये माइनस दिख रहा है तो इस माइनस का मतलब ये माइनस नहीं है, ठीक है, ये माइनस नहीं है, ये असल में क्या है बच्चों, ये है आपका क्या, ये है आपका क्वाड्रेंट बताने का तरीका। तो इसलिए हमने सिर्फ क्या लिया, पाई बाय थ्री। अब बच्चों इसको सॉल्व कर देंगे, अब इसको हम क्या कर देंगे, सॉल्व। एक मिनट, कुछ गड़बड़ नहीं हो रही? नहीं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ जी। तो ये pi minus three pi upon में थ्री और ये आ गया माइनस का टू पाई बाय थ्री। तो इसका मतलब बच्चों हमारे पास जो आर्ग्यूमेंट आया वो क्या आ गया, माइनस का टू पाई बाय थ्री। और मैं पहले ही बता चुका हूं बच्चों कि हमें माइनस से कोई लेना देना नहीं होता, क्योंकि ये क्वाड्रेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो आर्ग्यूमेंट में गए थीटा माइनस पाई, थीटा था पाई बाय थ्री, हमने माइनस किया, आ गया ये। तो आप निकाल दो पोलर फॉर्म, अब निकाल दो polar form. So the polar form is, polar form is, तो क्या होता है polar form, r cos theta plus iota sine theta. R कितना है टू, कॉस थीटा कितना है minus two pi by three plus iota sine theta कितना है माइनस टू पाई बाय थ्री, और इसी के साथ ये आपका पोलर फॉर्म खत्म, ठीक है। करो फिर एक आधा क्वेश्चन और कराते हैं अभी, करो बच्चों करो, फिर एक क्वेश्चन और करते हैं। चलो उम्मीद करता हूं नोट कर लिया होगा आप लोगों ने, उम्मीद करता हूं नोट कर लिया होगा। अब क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने ये minus root three plus iota, ये आ रहा है बच्चों, ये आ गया। तो अब आपको अच्छे से पता है क्या करेंगे, let the polar form of the complex number ऐसे बाय कंपेयरिंग। तो यहाँ पे माइनस रूट थ्री और यहाँ पे आयोटा के साथ कुछ भी नहीं है तो क्या होगा बच्चों, वन होगा, तो यहाँ पे आप वन ले लेंगे, ठीक। इक्वेशन थर्ड और फोर्थ मान लेंगे, मॉडुलस निकालेंगे कैसे, माइनस रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, मतलब वही है, sorry A square plus B square में माइनस रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, ठीक है। अब ये क्या है, थ्री, पता ही है कैसे, वन फोर और ये टू आ गया, ठीक है। अच्छा अब क्या करेंगे, जब हम पुट करेंगे यहाँ पर तो यहाँ पे भी क्या रहेगा, टू ही रहेगा, लेकिन यहाँ चेंज हो जाएगा, यहाँ क्या रहेगा, माइनस का रूट थ्री, माइनस का रूट थ्री, ठीक है, और ये क्या बन जाएगा, माइनस का रूट थ्री बाय टू, और यहाँ पे क्या रहेगा, वन, यहाँ पे क्या है, यहाँ पर है one, one by two, sorry यहाँ पे भी है वन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन बाय टू। लेकिन बच्चों अब देखो एक समस्या है, यहाँ पे देखो एक समस्या है, क्या समस्या है कि एक एंगल है माइनस में और एक एंगल है प्लस में, एक एंगल है आपका माइनस में और एक एंगल है आपका किसमें, प्लस में। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करें बच्चों, ऐसी सिचुएशन में क्या करें, तो चलो कोई नहीं, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम कर लेंगे बड़े प्यार से। कैसे करेंगे, पहले ध्यान से देखो भाई, रूट थ्री हमें तो पता है कि the angle of given complex number lies in, हाँ भाई माइनस प्लस, माइनस प्लस कौन सा क्वाड्रेंट होता है जल्दी बता दो, सेकंड होता है। कौन सा क्वाड्रेंट होता है, सेकंड क्वाड्रेंट होता है, ठीक है। कौन सा क्वाड्रेंट होता है, सेकंड क्वाड्रेंट होता है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, जब ये सेकंड क्वाड्रेंट में है तो भाई सही बात है, कॉस तो माइनस का होगा, साइन की वैल्यू प्लस में होगी, तो देखो कॉस की वैल्यू माइनस में आ रही है बिल्कुल, साइन की वैल्यू प्लस में आ रही है बिल्कुल। चलिए अब आगे बात करते हैं, क्या बात करेंगे कि हाँ जी, अभी अगर यहाँ पे देखा जाए ध्यान से तो हमने क्या देखा कि बच्चों कॉस कॉस, हाँ जी, अब ये बताओ root three by two, root three by two कितने पे आता है, ये आता है आपका थर्टी पर, कितने पर आता है, थर्टी पर, तो यहाँ लिखेंगे पाई बाय सिक्स। अब ये माइनस अंदर ले जाएंगे, हो जाएगा माइनस पाई बाय सिक्स। और बच्चों मुझे ये भी पता है कि अगर मुझे ये पता, हाँ ये हो गया कितना, माइनस पाई बाय सिक्स, ये हो गया साइन, हाँ जी कितना था ये, one by two, sine one by two, और साइन वन बाय टू क्या होता है, साइन वन बाय टू होता है साइन पाई बाय सिक्स, क्या होता है, साइन पाई बाय सिक्स, ये भी क्या रह जाएगा आपका, यानी साइन पाई बाय सिक्स। अच्छा बच्चों अब बात आती है, ये समस्या आती है ये कि ऐसा क्वाड्रेंट, ऐसा क्वाड्रेंट जिसमें इसकी वैल्यू क्या हो जाए प्लस और इसकी वैल्यू क्या हो जाए माइनस, वो कौन सी कंडीशन बन सकती है, वो कौन सी कंडीशन बन सकती है। तो आपको पता है अच्छे से, आपको पता है अच्छे से क्या बच्चों कि हम जो आर्ग्यूमेंट निकालते हैं सेकंड क्वाड्रेंट में, किसमें निकालते हैं, सेकंड क्वाड्रेंट में, तो उसके लिए हमें एक सॉल्यूशन चाहिए होता है। देखो इस माइनस को मैं अंदर ले गया, कोई दिक्कत नहीं है, क्यों? क्योंकि मैं नेगेटिव एंगल फॉर्मूला बनाना चाहता हूं। लेकिन प्यारे बच्चों मुझे ये बात पता है कि जो एंगल है, जो एंगल है वो कहाँ लाई कर रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। कहाँ का लाई कर रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट में। तो क्या मुझे इसके माइनस से और क्या मुझे इसके प्लस से कोई भी लेना देना है? नहीं लेना देना है। क्यों? क्योंकि इसका माइनस मुझे ये बता रहा है कि कॉस की वैल्यू सेकंड क्वाड्रेंट में है और इसका प्लस मुझे ये बता रहा है कि साइन की वैल्यू किसमें है भाई, किसमें है, सेकंड क्वाड्रेंट में है। तो बस, so the argument of complex number is, of complex number is, हाँ जी, तो सेकंड क्वाड्रेंट में है, तो सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, पाई माइनस थीटा। तो पाई माइनस थीटा कितना लेंगे, पाई बाय सिक्स। अब ये मत कहना इसका माइनस है इसका प्लस है, तो बच्चों मैंने पहले भी बात आपको बता दी है कि इसका माइनस और इसका प्लस कोई लेना देना नहीं रखता, क्योंकि इसका माइनस बताता है कि मैं सेकंड क्वाड्रेंट का हूं और इसका माइनस बता, इसका प्लस बताता है कि मैं भी सेकंड क्वाड्रेंट का हूं, क्योंकि ये क्वाड्रेंट बता रहे हैं। बाकी एंगल असल में क्या है, पाई बाय सिक्स। सॉल्व करेंगे फाइव पाई बाय सिक्स कितना जाएगा, फाइव पाई बाय सिक्स, और उसके बाद आपको पता ही है यहां पे आप वैल्यू फाइव पाई बाय सिक्स रख देंगे, फाइव पाई बाय सिक्स रख देंगे। कोई दिक्कत, कोई समस्या? तो इस तरीके से करना है बच्चों, ठीक है। तो मतलब आपको क्या करना था, बस यहाँ पे वैल्यू पुट करनी थी, मॉडुलस निकालना था, यहाँ पे वैल्यू पुट करनी थी, ये बनाना था और इस तरीके से सॉल्व, ठीक है। चलिए नोट कीजिए, नोट करो इसे। आज ज्यादा है नहीं, कॉम्प्लेक्स नंबर में ही यही सब कराना बस, ठीक है। एक क्वेश्चन और बताता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा अलग है वो, ठीक है। अब कोई सा भी कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा तो आप इजीली कर सकते हो उसको। अच्छा, अब जैसे मान लो कॉम्प्लेक्स नंबर ऐसा दे दिया बच्चों आपको, ऐसे दे दिया z बराबर थ्री ऐसे दे दिया, तो फिर क्या करोगे, तो बच्चों अपनी तरफ से जीरो आयोटा लगा लेना, ठीक है। और अगर मान लो ऐसे दे दिया माइनस टू आयोटा, तो क्या करोगे, z बराबर जीरो माइनस टू आयोटा कर लेना उसको, ठीक है, तब पोलर फॉर्म निकालना। तो अब आप five point two, five point two के जितने भी क्वेश्चन है पोलर फॉर्म के वो सारे कर सकते हो, ठीक है। एक क्वेश्चन है वो मैं अपनी तरफ से करवा देता हूं आपको।
सॉरी बच्चों, हम्म, एक क्वेश्चन ये देख लो बच्चों कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए तो कैसे करते हैं, ठीक है। ये मिटा रहा हूं बच्चों मैं, ठीक है। एक छोटी सी क्लास रखी है आज मैंने ये, ठीक है। मैं चाहूंगा कि आप लोग इन क्वेश्चनों को जरूर ट्राई करें बच्चों। एग्जाम्पल नंबर एट है बच्चों, ये जो क्वेश्चन करा रहा हूं एग्जाम्पल नंबर एट है, ठीक है। आपको दिया हुआ है z बराबर माइनस सोलह अपॉन में one plus root three iota. कह रहा पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करो, या कहेगा मॉडुलस निकालो, या कहेगा स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करो, कुछ भी बोल सकता है। स्टैंडर्ड फॉर्म में बोले तब भी करना ही है, मॉडुलस निकालने के लिए बोले तब भी करना है, आर्ग्यूमेंट निकालने के लिए बोले तब भी करना है। तो कैसे करते हैं ऐसे क्वेश्चनों को? तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए बच्चों हमें क्या करना होता है, रैशनलाइज, जैसा दिया है उसी से मल्टीप्लाई और उसी से डिवाइड, बस साइन क्या कर देंगे चेंज। बचपन से सीखते आ रहे हो। A plus B A minus B, A plus B A minus B, तो वन का square minus root three iota का होल स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन, रूट थ्री का थ्री, आयोटा का स्क्वायर, आयोटा का स्क्वायर क्या होता है बच्चों, minus one, minus minus plus one three, three और वन फोर, फोर से कट गया फोर, जेड मल्टीप्लाई कर दो, minus four minus minus plus four, आपके सामने कॉम्प्लेक्स नंबर तैयार है, आपके सामने कॉम्प्लेक्स नंबर तैयार है। अब आप क्या करोगे जल्दी बता दो मुझे, फुर्ती से बता दो क्या करोगे। कॉम्प्लेक्स नंबर आ गया, हाँ जी, तो आप फटाफट क्या करेंगे, पहले वही let the complex number is z is equal to r cos theta plus iota sine theta, फिर कंपेयर कर दोगे, कंपेयर करके ऐसे मॉडुलस निकाल दोगे, तो मॉडुलस भी क्या आएगा इसका, मॉडुलस भी देखो मैं यहां निकाल देता हूं भाई, चार का माइनस चार का स्क्वायर प्लस फोर रूट थ्री का स्क्वायर, तो क्या आ जाएगा, फोर का सिक्सटीन, फोर का सिक्सटीन इंटू थ्री, तो कितना आ गया सिक्सटीन प्लस में फोर्टी एट, तो आएगा सिक्सटी फोर, it means आठ आ जाएगा। तो आर की वैल्यू कितनी आ गई एट, आर की वैल्यू कितनी आ गई एट। फिर इसी तरीके से कॉस थीटा साइन थीटा निकाल लोगे आप, समझ गए। तो और कॉस थीटा साइन थीटा भी निकालोगे, देखो फोर, फोर है, एट है, कटेगा वन बाय टू, कटेगा रूट थ्री बाय टू, तो इस तरीके मतलब बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन आपके लिए बन जाएगा, ठीक है। और हर हाल में वैल्यू जब भी बनेगी ना आपकी, इसमें आपकी जब भी वैल्यू बनेगी वो जीरो से नाइन्टी के बीच ही बनेगी, तो आपको उसमें बेफिक्र रहना है कि हाँ भाई ये क्या आ गया, ये कैसे हो गया। तो आपकी वैल्यू जब भी बनेगी जीरो से नाइन्टी के बीच में बनेगी, ताकि आपके लिए सॉल्व करना आसान हो जाए, ठीक है बच्चों। अब जैसे इसका क्वाड्रेंट पता करो, माइनस और ये प्लस, तो क्वाड्रेंट कौन सा है इसका? सेकंड क्वाड्रेंट है। कौन सा क्वाड्रेंट है? सेकंड। तो बच्चों क्वाड्रेंट पता करके आप क्या निकाल सकते हैं? आर्ग्यूमेंट निकाल सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को मैं स्टैंडर्ड फॉर्म तक छोड़ रहा हूं। अब आपको आगे क्या करना है? आगे आपको इसका आर्ग्यूमेंट और मॉडुलस निकालना है और साथ ही साथ 5.2 के सारे क्वेश्चन पोलर फॉर्म से करने हैं। ठीक है, आपके टॉपिक से हट गया है लेकिन फिर भी मैं आपको करवा रहा हूं। और कोई डाउट आए तो प्लीज मुझे WhatsApp पे जरूर मैसेज करें कि सर मुझे ये समझ में आया या नहीं आया। ठीक है बच्चों, क्योंकि मुझे पता है थोड़ा डिफरेंट टॉपिक है लेकिन इंटरेस्टिंग है। ठीक है, आप करने की कोशिश कीजिए, आपको बहुत मजा आएगा। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास में यहीं खत्म कर रहा हूँ। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।